Hello friends, मैं हूं Shweta. Welcome to my channel Shweta's kitchen and lifestyle. Inalsa stand mixer की Unboxing की वीडियो के ऊपर बहुत सारे कमेंट्स आए थे आटे का डो बनाने के ऊपर। उन सारे सवालों का जवाब इस वीडियो में आपको मिल जाएगा। तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और देखते हैं कि Inalsa Stand Mixer में हम कैसे डो बना सकते हैं। मिक्सर के बाउल में मैं एक चम्मच रिफाइंड ऑयल डाल रही हूँ और इसको अच्छी तरीके से चारों तरफ फैला दूंगी ब्रश की सहायता से। तीन कप गेहूं का आटा इसमें ले रही हूँ। stand mixer में आप आटे का डो तीन से चार मिनट में लगा सकते हैं, वो भी बिना हाथ लगाए। अभी इसमें मैं एक कप पानी डाल रही हूँ और आधा कप पानी मैं धीरे धीरे करके थोड़ा थोड़ा करके डालूँगी। डो बनाने के लिए मैं इस अटैचमेंट को stand mixer में अटैच कर दूँगी। अटैचमेंट को stand mixer में लगाने से पहले इस निशान को देख लें और stand mixer में अटैच कर लें। निशान को ध्यान में रखने से ये आसानी से इसमें अटैच हो जाता है। इसमें बाउल को भी सेट कर दूंगी। अभी मैं स्पीड को वन पे ही रखूँगी। डो बनाने के लिए हम एक से चार स्पीड तक जा सकते हैं। इसमें हाथ भी लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और ना ही चम्मच से आटे को बीच में करने की भी ज़रूरत पड़ेगी। थोड़ा थोड़ा पानी इसमें अभी डालूंगी। करीब तीन कप आटे में मैंने डेढ़ कप पानी का यूज किया है, लेकिन एक कप मैंने पहले डाल दिया है और हाफ कप को मैं थोड़ा थोड़ा करके डालती जाऊंगी। स्पीड को मैं अब चार पे कर रही हूँ। किचन के स्लैब पे रखकर मैं इसे चला रही हूँ। आप देख सकते हैं ये बहुत ज़्यादा वाइब्रेट नहीं कर रहा है। स्पीड फोर पे ये डो बनाने में आवाज़ कितनी कर रहा है ये भी आपने सुन ही लिया। बाउल में रिफाइंड ऑयल लगाने से आटा बिल्कुल भी बाउल में नहीं सटेगा और बाउल धोने में भी हमें आसानी होगी। फिर से थोड़ा सा पानी इसमें डाल देंगे। जब भी आटे का डो हम फूड प्रोसेसर या फिर stand mixer में लगाते हैं तो सबसे बड़ी समस्या होती है कि बाउल को कैसे साफ़ करें, क्योंकि बाउल डो बनाने के बाद बहुत ही गंदा हो जाता है। बाउल अगर गंदा ही ना हो तो साफ़ करने की समस्या भी नहीं रहेगी। वो मैं इस वीडियो में आपको दिखा ही रही हूँ। डो बनाने के बाद बाउल को धोने में टाइम भी नहीं लगेगा।
दो कप आटे का भी डो इसमें लगाया है और इसमें छः कप आटे का भी मैंने डो लगाया है पहले। तीन मिनट हो चुके हैं और हमारा डो बनकर तैयार है। अब मशीन को मैं ऑफ़ कर दूँगी। मैं इसे पाँच महीने से यूज़ कर रही हूँ और इस stand mixer ने मेरा काम बहुत ही आसान कर दिया है। और आप वीडियो में देख ही रहे होंगे कि ये चार पे भी बहुत ज़्यादा वाइब्रेट नहीं कर रहा था। अब मैं आपको दिखा रही हूँ कि बाउल मेरा कितना क्लीन है। ये आप ही डिसाइड करें कि इसे धोने में परेशानी होगी या नहीं, और सिर्फ इसीलिए नहीं होगी क्योंकि इसमें मैंने ऑयल लगा दिया था पहले। इसका आटा इतना परफेक्ट बनता है कि रोटी बनाने में भी अच्छा लगता है। मैं उसी आटे की एक रोटी बनाकर आपको दिखा रही हूँ। दोस्तों, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो आप मेरे चैनल को लाइक और शेयर करें, और हाँ, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को subscribe करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप stand mixer लेने की सोच रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगी। Unboxing की वीडियो और साथ ही inalsa stand mixer में पिज़्ज़ा का डो तैयार करके पिज़्ज़ा बनाया है, आप दोनों वीडियो को देख सकते हैं।